आजकल अपन खतरनाक मूड में गड़बड़ करने वालों को छोड़ेंगे, फोड़ेंगे नहीं, फार्म में है मामा अभी। और तो एक तरफ़ माफियाओं के खिलाफ अभियान चल रहा है, मसल पावर का, रसूख का इस्तेमाल करके कहीं अवैध कब्जा कर लिया, कहीं भवन तान दिए, कहीं ड्रग माफिया। सुन लो रे, मध्य प्रदेश छोड़ देना नहीं, ज़मीन में गाड़ दूँगा, दस फीट पता नहीं चलेगा कहीं भी।
बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट। नापा ने हटाया चिन्हित स्थानों का अतिक्रमण, लोगों ने लगाए पक्षपात के आरोप। बेगमगंज विगत दिनों शांति समिति की बैठक में कलेक्टर उमाशंकर भार्गव ने नगर में अतिक्रमण की शिकायत मिलने पर एक तरफ से लेकर पूरे नगर का अतिक्रमण हटाने के निर्देश नापा सीएमओ को दिए थे और कहा था कि अतिक्रमण बिना भेदभाव से एक तरफ से लेकर पूरे नगर का हटाया जाए, लेकिन नगर पालिका ने कुछ चिन्हित स्थानों पर गर्ल्स स्कूल रोड, मुर्गा मार्केट आदि का अतिक्रमण हटाने के लिए भारी पुलिस बल के साथ और सफाई कर्मियों के अमले को लेकर पहुंचे। यहां पर लोगों ने जो फुटपाथ पर छोटा मोटा कारोबार करते थे, उन्होंने स्वयं अपना अतिक्रमण हटाना शुरू कर दिया। नगर पालिका ने अमले ने भी उसमें सहयोग किया। यहां लोगों ने यह बात सुनाई दी कि अतिक्रमण पूरे नगर में मुख्य मार्केट, मुख्य बाजार, मुख्य सागर, भोपाल मार्ग सब तरफ है, लेकिन हम गरीबों का ही अतिक्रमण प्रशासन को खल रहा है, इसलिए हटा दिया गया है। पूंजीपतियों का अतिक्रमण बरकरार है। गर्ल्स स्कूल रोड पर भी अस्थायी रूप से रखी गुमटियां, हाथ ठेले हटा दिए, जबकि दूसरी ओर पूंजीपतियों का सामान को उनके द्वारा लगाए गए टीन सेट रोड से नहीं हटाए गए। यहां पर यह बात भी सामने आई, मुर्गा मार्केट वालों के लिए दूसरे स्थान पर जाने के लिए जगह लोहा मिल के पास चयनित की गई है, लेकिन वहां पर मुर्गा मार्केट वाले जाना नहीं चाहते क्योंकि वह नगर से बाहर है और देसी अंग्रेजी शराब के ठेके भी वहीं पर है। कुछ फुटपाती व्यापारियों का यह भी कहना है, लॉकडाउन से वैसे ही कर्ज में डूबे हुए हैं, आप जैसे संभलने का टाइम आया है तो प्रशासन का डंडा फिर से गरीबों पर चल गया। अगर प्रशासन को अतिक्रमण हटाना था तो नगर के हर हिस्से को अतिक्रमण से मुक्त कराना था, जहां लोगों ने अतिक्रमण कर लिया है। अतिक्रमण हटाने के लिए सीएमओ नत्थीलाल करोलिया के साथ नायब तहसीलदार एसडीओपी सुनील कुमार बरकरे, टीआई कस्बा पटवारी और नगर पालिका के दरोगा दिनेश सपेरा सहित भारी मात्रा में पुलिस बल और सफ़ाई कर्मचारी जेसीबी, ट्रैक्टर, ट्राली व अन्य वाहनों के साथ मौजूद रहे। इस संबंध में सीएमओ नत्थीलाल करोलिया का कहना है, अतिक्रमण अभी चिन्हित स्थानों का हटाया गया है। पूरे नगर में जहाँ भी अतिक्रमण है, बिना पक्षपात के हटाया जाएगा। रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता शरद शर्मा की रिपोर्ट। विदिशा से हमारे संवाददाता राम बाबू की रिपोर्ट। सिरोंज के सराफा व्यापारी ने अपनी सुरक्षा के लिए मांगा शस्त्र लाइसेंस। दो बार हो चुका है हमला, जन सुनवाई में कलेक्टर से की फरियाद। ज़िले के आनंदपुर में सराफा व्यापारी आशीष सोनी पर दो बार लुटेरे द्वारा लूट की नीयत से हमला किया गया। हालाँकि लुटेरे गुना ज़िले में गिरफ़्तार किए जा चुके हैं। अपनी सुरक्षा और जान माल की सुरक्षा को लेकर उन्होंने शस्त्र लाइसेंस की मांग कलेक्टर से की। मंगलवार को जन सुनवाई के दौरान उन्होंने कलेक्टर को आवेदन देते हुए कहा कि उनके और उनके परिवार की सुरक्षा के लिए शस्त्र लाइसेंस दिया जाए। उन पर पहले भी दो बार जानलेवा हमला चुका है। विदिशा से हमारे संवाददाता राम बाबू की रिपोर्ट।